ओम शांति। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप सभी बाबा के अति स्नेही मीठे प्यारे बच्चे स्वस्थ होंगे और बाबा की याद और सेवा में बिजी होंगे। और क्योंकि आप सभी अपने घर में हैं तो नेचुरली आप इजी भी होंगे, खुश रहे होंगे और आनंदमय स्थिति में होंगे। सबसे पहले तो मैं power of sakash टीम को बाबा की तरफ से, प्यारे मधुबन भूमि की तरफ से और व्यक्तिगत स्तर पर मैं बहुत बहुत अभिवादन, अभिनंदन और मुबारकबाद देना चाहता हूँ। विशेष हमारे बहुत अति स्नेही मीठे प्यारे भाई शक्ति भाई, जो विज्ञान के साधन को यूज़ कर कर अभी ये सकाश या मनसा सेवा सारे विश्व की आत्माओं को और प्रकृति तक पहुंचा रहे हैं। आ, आने वाले समय यही सेवा जो है हम आप सबको बहुत बहुत दुआएं ज़रूर ज़रूर देगी। जहाँ तक कि ये जो सकाश का मेरा अपना व्यक्तिगत अनुभव है, मुझे लगता है ये एक हेल्पलाइन सिस्टम की तरह काम करता है। ये हेल्पलाइन सिस्टम जैसे बहुत सारे नंबर्स होते हैं, अगर किसी व्यक्ति को सुरक्षा की ज़रूरत होती है तो वो पुलिस हेल्पलाइन नंबर 100 पर वो रिंग करते हैं। अगर उनको फायर ब्रिगेड की आवश्यकता होती है तो 101, अगर उनको एम्बुलेंस की ज़रूरत होती है तो 102, और नेशनल इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर हम सबको पता है, इट इज़ 112। तो जब भी किसी व्यक्ति को कोई मदद या सहयोग की ज़रूरत होती है तो वो जिस नंबर पर रिंग करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो रिंग जैसे वो कंट्रोल रूम पर पहुंचता है। अगर आप 100 को रिंग करेंगे तो पुलिस कंट्रोल रूम पर वो पहुंचता है और वहाँ से वो सारे डिटेल्स लिया जाता है और पुलिस कंट्रोल रूम से जहाँ पर मदद चाहिए उसके नज़दीक का जो पेट्रोल यूनिट होता है वहाँ तक ये संदेश पहुँचता है और फिर जो पेट्रोल यूनिट होता है वो हमारी सुरक्षा के लिए हमारे पास पहुँच जाते हैं। तो उसी तरह जो सकाश जो है ना, उसका जो नंबर है इट इज़ 000। मैं आत्मा, शिव बाबा भी परमात्मा, दोनों बिंदी, इसे दो जीरो, और हम सबको पता है तीसरी जो बिंदी है, तीसरा जो जीरो है वो है ड्रामा रूपी बिंदी। तो जब इस संसार में कोई भी आत्मा सहयोग या मदद, बहुत निराश हो गए और बहुत डर में है, बहुत भय में है, तो जब वो परमात्मा या भगवान, ईश्वर, वाहे गुरु, खुदा, दोस्त को वो जब पुकारते हैं, मन से याद करते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली शिव बाबा जो कंट्रोल रूम है वहाँ तक पहुँचता है।
और बाबा क्या करते हैं, ये जो पूरी जो सकाश के जो आप रूहानी कमांडोस हो, रूहानी वॉरियर्स हो, उन तक पेट्रोल यूनिट तक वो संदेश पहुंचता है और आपका जो सकाश है उस आत्मा का मनोबल, उस आत्मा को शक्ति देता है। ये इस तरह से ये हेल्पलाइन सिस्टम की तरह काम करता है। मैं इसलिए आपको ये कह रहा हूँ क्योंकि मुझे एक व्यक्तिगत हेल्प का अनुभव जो हुआ था, and that was in December 2011। यह अनुभव मैं आप सभी भाई बहनों के साथ बहुत स्नेह से शेयर करना चाहूँगा। दिसंबर 2011 में मैं मैं नेपाल की सेवा में था और आपको याद होगा उस साल अगस्त में बहुत बाढ़ आया था और जो बिहार और नेपाल के बीच में जो कोसी नदी जो बहती थी वो पूरी तरह से बांध को टूट करके वो बहुत ज़्यादा नुकसान दोनों तरफ किया था। ये हुआ था अगस्त में। मैं दिसंबर महीने में वहाँ सेवा के लिए पहुँचा और जब मैं सेवा के लिए जब वहाँ पहुँचा तो मैं जब वो वहाँ पे ट्रैवल कर रहा था तो मेरे साथ जो अजय भाई थे तो वो उन्होंने मुझे बहुत प्यार से बागडोगरा में रिसीव किया एयरपोर्ट में, जो वेस्ट बंगाल में है। तो मैंने उनसे पूछा कि हमें कहाँ जाना है सेवा के लिए, तो उन्होंने कहा स्वामी भाई आज हम शाम को कोसी नदी को क्रॉस करेंगे और कोसी नदी के उस तरफ कल सुबह से आपका शिविर है। तो मैंने कहा वही कोसी नदी जो जिसका बांध टूट गया तो बहुत नुकसान किया। तो अजय भाई ने कहा यस। तो मैंने कहा बाप रे, हम वो नई नदी को क्रॉस करेंगे। बोला हाँ। तो मैंने कहा ये पहले क्यों नहीं बताया आपने मुझे? तो अजय भाई ने कहा स्वामी भाई अगर हम आपको ये बताते तो आप आज सेवा के लिए आते ही नहीं थे। जैसे आज हमको है ना जो नई कोसी नदी है, जो पुरानी कोसी नदी थी उसको टूट करके वो नया जगह से वो फ्लो करने लगा था। तो मैंने कहा चलो बाबा की सेवा में आए हैं, हम जाते हैं। और हम जब बागडोगरा से लेकर ट्रैवल करते हुए वो नदी के इस तरफ अपना बाबा का एक सेंटर था, तो वहाँ हम पहुँचे, क्योंकि दिसंबर का महीना था, बहुत ज़्यादा ठंड थी और वहाँ पे सूर्यास्त भी बहुत जल्दी हो जाता है। तो पहुँचने तक करीब सूर्यास्त होने का समय हो गया था। तो बहन जी ने मुझे बहुत प्यार से चाय वाय पिलाया और मुझे कहा स्वामी भाई हमको समाचार मिला है कि आप नदी क्रॉस कर कर उस तरफ आप सेवा के लिए जा रहे हैं। मैं कहा हाँ, मुझे तो ऐसा ही प्रोग्राम मिला है। तो बहन जी ने कहा प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आज शाम को आप मत जाइए। मैंने कहा क्यों? बोला करीब 10-15 दिन पहले एक बोट में लोग यात्रा कर रहे थे तो कहीं से एक बहुत बड़ा है ना पेड़ आया और वो 10-15 जो लोग हैं उनकी पूरी तरह से मृत्यु हो गई थी। इसलिए गवर्नमेंट ने सूर्यास्त के बाद कोई भी नाव उस तरफ क्रॉस करने के लिए प्रतिबंध किया हुआ है। तो मैंने कहा अच्छा अगर ऐसी बात है तो मैंने अजय भाई को कहा कि उस सेंटर की बहन जी को आप फ़ोन कर कर ये मैसेज दीजिए। तो अजय भाई ने जो कोसी नदी के उस तरफ वाला जो सेंटर था वहाँ की बहन जी को फ़ोन किया और उनको ये समाचार दिया। तो वहाँ की बहन जी ने कहा मुझे हमको पता है ऐसा नियम है, तो हम लोग ने है ना कलेक्टर से एक स्पेशल परमिशन लिया है कि भारत से एक स्वामी भाई आ रहे हैं तो उनके लिए आप स्पेशल परमिशन दीजिए, और हमको स्पेशल परमिशन ग्रांटेड हो गई है।
तो हमने कहा चलो ठीक है, वहां तक जाते हैं, अगर हमको बोट मिल जाता तो हम क्रॉस करेंगे, नहीं तो वो नई कोसी नदी को हम सकाश देकर मनसा सेवा करके वापस आ जाएंगे। हम अजय भाई और एक समर्पित बहन और एक कुमार भाई, हम चार लोग जब वो नदी के किनारे पहुंचे तो इतनी ठंड थी, बहुत ज़्यादा ठंड थी, लेकिन चांदनी रात भी थी। ओके, और जब हम ये पहुंचे तो नेचुरली वहाँ बहुत सारे लोग, बहुत सारी गाड़ियाँ थी और सभी लोग है ना उस तरफ नदी क्रॉस करके उस तरफ जाने वाले थे, लेकिन उनको कल सुबह का तक का इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन वो सभी लोगों को ये समाचार मिला था कि मुंबई से और भारत से एक स्वामी जी आ रहे हैं और उनके लिए गवर्नमेंट ने एक स्पेशल परमिशन दिया है। तो सारे लोग इंतज़ार कर रहे थे। जब हम पहुंचे तो एक नाव वाला एक आया और उसने कहा, आप स-, उसने वो नाव में बैठा और वो मोटर की जो वैन होती है ना, तो मोटर जो गाड़ी से चलाते हुए जो नैया थी, तो उन्होंने उसको मोटर को चलाया तो ढक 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 करके वो चल, चल पड़ी। फिर उसने उस इंजन को बंद किया और हम चारों को कहा कि आप बैठिए। तो हम चारों बैठे, अपना लगेज लैपटॉप सब लेके बैठे। तो सामने वो बहन जी और वो कुमार भाई बैठे थे, मैं और अजय भाई इस तरफ बैठे थे। बहुत ब्यूटीफुल चांदनी रात थी। अब उस भाई ने क्या किया, वो स्टार्ट किया और स्टार्ट गाड़ी स्टार्ट हो गई और बोला चले, हमने कहा चलो। और जैसे ही वो नैया जो है चलने लगी नदी में, तो उसने जो खूंटी होती है वो खूंटी से उसको निकाला और जैसे ही खूंटी से निकाला और कुछ समय के बाद जो इंजन जो थी वो धीरे ढक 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 करके धीरे धीरे ढक ढक करके रुक गई। और इमीडिएटली इंजन रुक गई तो वो पकड़ने की कोशिश किए, आ, लेकिन तब तक वो उसने उस खूंटी से निकाल दिया था। और एक मिनट के अंदर हमारी जो नाव जो थी वो तट छोड़कर नदी की तरफ आ गई थी और सारे लोग साइड पर चिल्ला रहे थे, ओ देखो भारत के स्वामी जी, भारत के स्वामी जी। और मैं इतना जोर से डर गया था। और अचानक कुछ समय के अंदर ये जो नैया जो थी वो पानी के बीच में आ गई और इतनी लहरें, और क्योंकि वो नई नदी थी जिसके कारण बहुत ज़्यादा करंट भी था। और ऐसे समय पे मैं बार बार उस भाई को कह रहा था कि भाई आप ट्राई करो, आप ट्राई करो। और वो जो नाविक जो था उसको इंजन को चलाता था, ढक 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 ढक, फिर ढक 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 ढक, ओम शांति। अब मैं इतना डर गया और मुझे अचानक लगा कि आज स्वामी भाई का एडवांस पार्टी में टिकट कंफर्म हो जाएगा, राइट। और ऐसे समय पे जब मैं संकल्प कर रहा था तो अचानक मेरी दृष्टि पड़ी मेरे सामने वो जो समर्पित बहन बैठे थे, और मैंने उस बहन को देखा और चांदनी का रात था तो चंद्रमा बहुत तेजी से चमक रहा था और मैंने ये देखा ये समर्पित बहन वाइट एंड वाइट में बैठे हैं जैसे एक देवी की तरह, और एकदम स्थिर स्थित प्रज्ञ जैसे चेहरा में एकदम वो रूहानियत, अचल अडोल।
और जैसे ही मैंने ये समर्पित बहन को देखा और मुझे ये समझ में आ गया कि ये, ये बाबा को याद कर रहे हैं। और मैंने अचानक मेरे साइड में जो बैठे अजय भाई था उनको भी कहा, अजय भाई देखो बहन को देखो। तो उसको भी ये संकेत मिल गया कि बहन भी बाबा को याद कर रहे हैं। और मुझे भी लगा अब जाने ही है तो अंतमति सुगति बाबा को याद करते हैं। और बहुत प्यार से हम बाबा को याद करने लगे। और ये जो नाविक जो था बार बार उस इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था और कुछ समय के बाद वो इंजन स्टार्ट हो गया और नैया चल पड़ी। और फिर वो नैया कुछ समय के बाद हम लोग आधा पौन घंटा ट्रैवल करने के बाद हम तट पर पहुंचे। वहाँ के जो भाई बहनें थे, दीदी जो थे, सब आए थे। फटाक से मुझे उठाया और एक कंबल के अंदर बंद किया, गाड़ी में रखा। कुछ भाई लोग मेरा पैर वैर है ना अच्छी तरह से उसको मले ताकि वो गर्मी आ जाए। और फिर हम करीब मेरे ख्याल से डेढ़ दो बजे तक हम सेंटर पहुंच गए। मैं रात को सोया, अच्छी तरह से मुझे नींद आई, बाबा को दिल से धन्यवाद करते हुए। दूसरा दिन सुबह उठा, मैंने शिविर भी कराया। नाश्ते के बाद हमारे जो नेपाल विराटनगर के आदरणीय गीता दीदी का फ़ोन आया और फिर उन्होंने कहा स्वामी भाई कैसे हो, है ना, ठीक से पहुंच गए? मैंने कहा हाँ। तो दीदी ने कहा स्वामी भाई कल रात को बहुत तकलीफ़ हुई। मैं कहा नहीं दीदी तकलीफ़ की बात नहीं थी, ये तो ड्रामा में था और हम किसी तरह सुरक्षित पहुंच गए। तब गीता दीदी ने मुझे कहा, और मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है जब उन्होंने कहा कि स्वामी भाई जैसे ही हमको समाचार मिला कि आपको नदी क्रॉस करने का टाइम आ गया है, तो मैंने सभी सेंटर्स के जो समर्पित भाई बहनें हैं और जो बीके भाई बहनें हैं उनको संदेश पहुंचाया कि अभी स्वामी भाई वो नई कोसी नदी क्रॉस करेंगे जिसमें बहुत करंट है, तो जब तक स्वामी भाई वो नदी क्रॉस नहीं करते हैं आप अपने अपने घर में और अपने अपने सेंटर में बैठकर सकाश देना, बाबा को याद करके मनसा सेवा करना। और उस समय मुझे ये power of sakash का अनुभव हुआ। और जो मेरे सामने जो समर्पित बहन थी उनको ये संदेश मालूम था, उनको ये समाचार मालूम था। तो जब नैया इतनी हिलडुल रही थी तो बहन जी को पता था कि हम अकेले नहीं हैं, हमारे साथ शिव बाबा है और हमारे साथ इतने भाई बहनों का power of sakash है। इसलिए वो इतनी निश्चिंत थी, इतना बाबा पर और इस power of sakash पर इतना उनको विश्वास था। जन्म, जीवन और मृत्यु के बीच का ये जो कश्मकश था उस समय पर ये जो सकाश की जो सेवा सचमुच एक हेल्पलाइन की तरह काम किया, ऐसे मैंने उस दिन अनुभव किया। मुझे विश्वास है आने वाले समय पर ये जो सकाश या मनसा सेवा बहुत सारी आत्माओं को मदद देगी, बहुत सारी आत्माओं को उस परमात्मा तक पहुंचाएगी और यह बहुत वंडरफुल और ब्यूटीफुल कार्य power of sakash टीम कर रही है। मुझे ये भी बहुत अच्छा लगा समाचार सुन करके कि क्लासेस के अलावा, मनसा सेवा के अलावा अभी आप वर्तमान समय पर हमारे आदरणीय महारथी भाई बहनों के द्वारा भट्टी भी कर रहे हैं। देखो, विज्ञान का साधन को यूज़ कर कर इस लॉकडाउन के समय पर आप और हम इतना अच्छी तरह से समय को सफल कर रहे हैं। इसलिए मैं आप सभी को बहुत बहुत अपने गुड विशेस, अपनी शुभकामनाएँ, शुभ भावनाएँ देता हूँ और विशेष हमारे आदरणीय प्रिय मीठे शक्ति भाई के उमंग उत्साह का मैं दाद देता हूँ कि वो दिन रात इसी में लगे रहते हैं, तो वो कितनी ना दुआएँ कमाते होंगे। एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू, धन्यवाद, ओम शांति।